हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Pooja fashion boutique में। दोस्तों आज मैं आपको silihuisalwarmepocketkaiselagaen लगा के बताऊंगा कि किस तरह से हम silihuisalwarmepocketkaiselagayen। कई बार होता है कि कस्टमर बोलते हैं कि हमें salwar me pocket चाहिए और हम पॉकेट लगाना भूल जाते हैं, तो सलवार हमारी सिल जाती है, उसके बाद में कस्टमर आके देखता है कि उसमें पॉकेट नहीं लगी है, तो वो फिर बोलते हैं कि हमें पॉकेट चाहिए सलवार में। तो सिल जाने के बाद में सलवार में हम पॉकेट किस तरह से लगाएंगे, तो वो आज मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और हमें कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आपको ये पॉकेट लगाने का तरीका आपको कैसा लगा। तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये हमारी silihuisalwar है। अब इसमें हम आपको पॉकेट लगाने का तरीका बताएंगे। तो सबसे पहले देखिए हमें क्या करना है, पीछे का जो बीच सेंटर होता है वो और ये फ्रंट वाला बीच सेंटर, इनको दोनों को इस तरह से बराबर मिलाना है। और ये जो साइड में सेंटर बनता है हमारा, तो इसे हमें इस तरह से बराबर करके मिला लेना है। उसके बाद में ये दूसरी साइड हमें सेंटर ये इस तरह से बना लेना है, ये देखिए इस तरह से। तो ये हमारा देखिए बिल्कुल बराबर बेल्ट में सेंटर बन जाता है। इसके बाद में जो हमारा राइट हैंड है, ये देखिए राइट हैंड आएगा। इस तरह से हम आपको बताते हैं कि सलवार हमें इस तरह से बांधनी होती है, यानी कस्टमर इस तरह से सलवार बांधते हैं। तो ये हमारा राइट हैंड हो गया, ठीक है। तो इस राइट हैंड में हम क्या करेंगे, जो बीच सेंटर है हमारा, तो बीच सेंटर में चौक मिट्टी की मदद से हम पहले सेंटर में निशान लगाएंगे। तो ये देखिए हमारा जो सेंटर है, तो इस तरह से हमें पहले इस तरह से निशान लगा लेना है। अब निशान लगाने के बाद में तो दोस्तों ये बीच सेंटर है, तो बीच सेंटर में हमें देखिए क्या करना है, ये जो हमारा नेफा मुड़ा हुआ है नाड़ा डालने के लिए, तो हमें क्या करना है, इसमें हमें कट नहीं देना जो पॉकेट लगाएंगे। तो जो जहाँ तक हमारी सिलाई लगी है उसके बाद थोड़ा सा ही यहाँ पे इस तरह से हमें एक निशान लगा लेना है। और ये देखिए जहाँ तक हमारी बेल्ट अटैच है तो वहाँ से थोड़ा सा हम ऊपर की तरफ ये देखिए एक निशान लगा लेंगे। ये निशान जब हमारा लग जाता है तो इसके बाद में हमें क्या करना है, कपड़ा लेना है। कपड़ा आप मैचिंग करके भी ले सकते हैं या फिर आप इसमें 19-20 कलर कोई भी लगा सकते हैं। तो ये हमने हल्का सा 19-20 का ही कलर है मैचिंग, तो ये हमने ले लिया कपड़ा। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले ये देखिए 2.5 इंच चौड़ी पट्टी एक कटिंग करना है सीधी। ये हमने 2.5 इंची चौड़ी पट्टी कटिंग कर लिया। और ये पट्टी कटिंग करने के बाद में हमें पॉकेट भी कटिंग कर लेना है। तो पॉकेट देखिए हमें क्या करना है, 21 इंची लंबी पॉकेट कटिंग करना है। ये देखिए यहाँ से हम इंची टेप को रखेंगे, ये इस तरह से हम इक्कीस इंच रखेंगे और इसके बाद में जितनी हमारी यहाँ तक लंबाई इक्कीस इंच आ रही है तो वहाँ तक हमें कपड़े को कटिंग करके निकाल देना है। तो इस तरह से हमने इक्कीस इंच ये बेल्ट कटिंग कर लिया है। अब देखिए इसके बाद में हमें क्या करना है, यहाँ पे ऊपर से सात इंच हटके एक हमें निशान लगाना है इस तरह से। और ये जो हमारा नीचे का कपड़ा बचा हुआ है तो इसे हमें इस तरह से फोल्ड करना है। इस तरह से फोल्ड करने के बाद में जो इस कपड़े की चौड़ाई है तो इसको भी हमें देखना है। तो ये हम चौड़ाई रखेंगे दोस्तों सात इंच और ये हमें सात इंच के बिल्कुल बराबर से कटिंग कर देना है। इस तरह से इंची टेप रख के आप कटिंग कर सकते हैं या फिर चौक मिट्टी से निशान लगा के भी कटिंग कर सकते हैं। ये देखिए जब इस तरह से पॉकेट हमारी कट जाती है तो हमें क्या करना है, यहाँ पे देखिए ये जो कपड़ा है एक पैर का दबाव देते हुए ये इस तरह से एक पैर का दबाव हमें इस तरह से छोड़ना है, यहाँ पे भी और यहाँ पे। अब क्या करना है, यहाँ पे हमें ये इस तरह से आधा इंच का दबाव लेते हुए नीचे तक हमें इस तरह से सिलाई लगा देना है और यहाँ से हम इस तरह से यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। तो पहले हम सिलाई कंप्लीट करते हैं, फिर उसके बाद में आपको आगे का बताते हैं। तो ये हमें ध्यान रखना है, एक पैर का कपड़ा ये हमें छोड़ना है, जो हमने निशान लगाया वहीं से सिलाई शुरू करनी है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सिलाई को करेंगे पहले इस तरह से पक्की और फिर नीचे तक सिलाई लगाएंगे। तो एक तरफ हमारी सिलाई लग चुकी है, अब हम दूसरी तरफ सिलाई लगा देंगे। यहाँ पे भी हमें सिलाई पक्की करनी है। ये देखिए इस तरह से सिलाई हमारी पक्की हो जाती है। अब इसके बाद में हमें क्या करना है, इस पॉकेट को इस तरह से पलट देना है। तो ये देखिए इस तरह से पॉकेट हमारी तैयार हो गई है। अब ये पॉकेट तैयार होने के बाद में हम क्या करेंगे, ये देखिए इस कपड़े को इस तरह से हटा के रखना है। ये जो हमने पॉकेट में एक पैर का दबाव देते हुए छोड़ा है, और इसके बाद में ये जो कपड़ा है हमें इस तरह से फोल्ड कर लेना है और ये धागे को कटिंग कर देंगे। और अब इसी तरह से हमें दूसरी साइड की सिलाई लगा के कपड़े को फोल्ड कर लेना है।
ये देखिए इस तरह से हमारी पॉकेट तैयार हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे, salwar me pocket का मुंह बनाएंगे। तो ये जिधर हमने ये देखिए निशान लगाया है, तो ये देखिए हमें इस तरह से सीधा करना है। ये कपड़े को सारा हमें हटा के रखना है और इस तरह से हम रखेंगे इसे। ये जो हमने निशान लगाया है, अब ये पट्टी को हमें क्या करना है, इस तरह से बीच सेंटर पे एक निशान इस तरह से लगाना है। और इस तरह से निशान लगाने के बाद में हम क्या करेंगे, इस पट्टी को बिल्कुल बीच सेंटर पे निशान पे रखना है। ये देखिए इस तरह से हम रखेंगे। और ये हमें ध्यान रखना है कि ये जो नाड़े वाली सिलाई लगी हुई है, फोल्ड जो कपड़ा किया है, तो ये सिलाई हमारी बिल्कुल भी दबने ना पाए, तो इस तरह से रखना है। और हम यहाँ से ये देखिए इस तरह से सिलाई लगाना शुरू करेंगे। यहाँ तक लाने के बाद में ये देखिए हमें इस तरह को घुमा लेना है। ये दोस्तों बेल्ट के थोड़ा सा ऊपर ही रखना है और इस तरह से हम दो सिलाई, दो मतलब दो टाँके हटा के सिलाई लगानी है। और उसके बाद में ये देखिए धागा भी हमें कटिंग करते जाना है और इस तरह से थोड़ा सा हट के ही सिलाई लगाना है। इस तरह से यहाँ तक सिलाई लाने के बाद में ये देखिए यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे इस तरह से पक्का कर देना है। ये देखिए इस तरह से हमने सिलाई को पक्का कर दिया है। अब ये जो धागा है तो धागे को हमें कटिंग कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पे हमें ध्यान देना है, ये देखिए नीचे कपड़ा है एक्स्ट्रा तो वो कटिंग करना है पहले। इसमें कम से कम आधा से पौना इंच कपड़ा हम नीचे की तरफ रखेंगे और आधा से पौना इंच ऊपर की तरफ। और अब ये देखिए क्या हमारा इसमें मेन काम है कि पॉकेट है, तो पॉकेट को आराम से हमें इस तरह से पकड़ना है। और ये देखिए हल्का सा पहले यहाँ पे हम इस तरह से कट लगाएंगे। दोनों तरफ हमारा मार्जिन इसमें दबाव बराबर होना चाहिए इस तरह से। और यहाँ पे ये देखिए हल्का सा इस तरह से कट मारना है और इधर मारना है। उसके बाद में ऊपर की तरफ ये हमें यहाँ से इस तरह से कटिंग करना है और इधर भी हम हल्का सा इस तरह से कट मारेंगे और इधर भी। तो इस तरह से सिलाई लगाने के बाद में और ये हमने कट इसमें लगा दिया है। अब इस कपड़े को इस तरह से देखिए अंदर की तरफ फोल्ड करना है और फोल्ड करने के बाद में ये कपड़े को हम क्या करेंगे, इस तरह से फिनिशिंग से अंदर की तरफ फोल्ड करना है। और फोल्ड करने के बाद में इसमें दोस्तों हम लब पे पहले एक सिलाई लगाएंगे।
इन दोनों कपड़ों को बराबर करके पकड़ना है और यहाँ तक इस तरह से सिलाई लगा के लाना है। और लाने के बाद में इस कपड़े को बराबर फिर यहाँ से पकड़ना है, यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। और अब दूसरी तरफ भी हमें दोनों कपड़ों को एक बराबर करते हुए लब पे सिलाई लगाना है। यहाँ पर लाकर सिलाई को पक्का करना है। और पक्का करने के बाद में ये देखिए जो धागा है तो धागा हमें फिनिशिंग से कटिंग करना है। तो इस तरह से ये देखिए पॉकेट का मुंह बन जाता है। अब ये दोस्तों कपड़ा है जो हमें फोल्ड करना है अंदर की तरफ, ताकि ये बाहर की तरफ निकलने ना पाए। तो देखिए हमें सबसे पहले क्या करना है, इस कपड़े को इस तरफ फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद में ऊपर वाला भी हमें फोल्ड कर लेना है इस तरह से। और ये देखिए कपड़े को इस तरह से फोल्ड करते हुए इस तरह से नीचे वाला भी कपड़ा में ये देखिए इस तरह से फोल्ड कर देना है। अब ये इधर वाला कपड़ा इस तरह से फोल्ड करना है और इधर का फोल्ड करके इस साइड में हमें सिलाई लगानी है। और ये ध्यान रखना है कि हमारी जो नेफा फोल्ड है तो दोस्तों नेफा में हमें ज़्यादा ऊपर तक सिलाई नहीं लगानी। जहाँ से हमारे नेफा फोल्ड की सिलाई लगी है तो उसी तक हमें सिलाई लगाना है, क्योंकि नाड़ा डालने में बाद में दिक्कत ना हो। और ये धागे को हम फिनिशिंग से कटिंग करेंगे। तो ये देखिए जो पॉकेट का मुंह है तो ये दोस्तों बन चुका है। अब इसमें हमें पॉकेट किस तरह से लगाना है तो वो हम आपको बताएंगे। तो देखिए इस तरह से उल्टा करके रखना है। इस तरह से उल्टा करके रखने के बाद में अब हमें लेना है पॉकेट। और ये देखिए पॉकेट है तो हमें क्या करना है, पहले इसका बीच सेंटर इस तरह से मिलाना है और यहाँ पे एक हल्का सा कट लगा देंगे, या फिर आप चौक मिट्टी से भी निशान लगा सकते हैं। और इस पॉकेट को देखिए हमें इस तरह से रखना है और इसे हम क्या करेंगे, इस तरह से फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद में ये वाला कपड़ा है जो ऊपर की तरफ रहेगा, तो इस तरह से हमें हटा देना है। ये देखिए ध्यान से देखना, इस तरह से कपड़े को ये वाले को हटाना है। और हटाने के बाद में ये जो इसका पॉकेट का मुंह है तो इस तरह से रखना है बराबर, थोड़ा सा कपड़ा नीचे की तरफ खिसका के। और अब हम क्या करेंगे, ये देखिए इस तरह से एक पैर का दबाव देते हुए हमें इसमें सिलाई लगाना है। तो यहाँ पहले हम सिलाई को पक्का करेंगे। और ये जो नीचे वाला कपड़ा है तो दोस्तों हमें हटा के रखना है इस तरह से। अब ये देखिए इधर का आ गया, तो ये हमें इस तरह से पकड़ना है, नीचे वाला कपड़ा हटा के ही रखना है। और ये देखिए हमारी सिलाई यहाँ तक लग चुकी है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, ये देखिए पॉकेट को इस तरह से हमने घुमा लिया है। और ये जो पॉकेट है तो अब हमें इस तरह से बाहर की तरफ कर देना है। और अब देखिए हम सिलाई इसके ऊपर से लगाएंगे इस तरह से। तो यहाँ पे सिलाई आप चाहें तो पक्का कर लें इस तरह से। और अब देखिए हमें क्या करना है, इस पॉकेट को बीच सेंटर मिलाते हुए, ये हमें ध्यान रखना कि बीच सेंटर पे ये आना चाहिए बिल्कुल। तो ये जो इसका देखिए हमने इसका मुंह बनाया हुआ है, तो इस तरह से हमें देख लेना है कि बीच सेंटर है या फिर कम आगे पीछे है। तो ये बिल्कुल बराबर है, यानी बीच सेंटर पे है। अब ये हमें सिलाई लगाना है। ये देखिए यहाँ तक हमने सिलाई लगा दिया है। अब इस कपड़े को हमें क्या करना है, इस तरह अंदर की तरफ फोल्ड करना है। लेकिन ये कपड़ा हमारा काफ़ी बड़ा है तो इसे हम थोड़ा सा छोटा करेंगे ताकि ज़्यादा बाहर की तरफ नज़र ना आए। तो इस तरह से हमें पहले बराबर मिला के रखना है और इस तरह से हम इसे कटिंग कर देंगे। अब इस कपड़े को इस तरह से फोल्ड करना है अंदर की तरफ, ये देखिए। और यहाँ तक सिलाई लगाने के बाद में हमें इस तरह से घुमा लेना है पॉकेट को। और अब हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ से इस तरह से हमें फिनिश करके रखना है बराबर, ताकि इसमें झोल वोल ना आए। और ये जो कपड़ा ऊपर का है तो इस तरह से हम अंदर की तरफ फोल्ड करके इसमें हमें सिलाई लगानी है। अब यहाँ तक लाने के बाद में सलवार को इस तरह से हम घुमा लेंगे। और ये देखिए अब हमें क्या करना है, इस साइड में सिलाई लगा देना है।
और यहाँ पर लाकर इस तरह से हमें सिलाई पक्की कर देना है। तो दोस्तों इस तरह से देखिए हमने पॉकेट इसमें लगा दिया है और ये धागे को अब हम फिनिशिंग से कटिंग करेंगे। हम आपको दिखाते हैं कि हमारी पॉकेट किस तरह से लगी हुई है। तो देखिए ये जो पॉकेट है हमारी तो इस तरह से लगी हुई है और ये देखिए आसानी से इसमें हमारा हाथ आराम से चला जाएगा। ये देखिए, और इसमें आप मोबाइल है, पैसे हैं या फिर कोई भी सामान इसमें आराम से रख सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप sili huisalwar me pocket लगा सकते हैं। अगर आपको इस silihuisalwarme pocket लगाने का तरीका पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब हम नई वीडियो अपलोड करें तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नया लेके, तब तक के लिए thank for watching this video.